बातें हैं जो मैं इंपॉर्टेंट बताने जा रहा हूं आपको। सबसे पहली बात पीपीटी के बारे में, स्लाइड्स के बारे में। जैसा आप देख पा रहे हो, आज मैंने थोड़ा सा चेंज किया है। मैंने पूरी स्लाइड में पूरे उस स्पेस को दिया है इंग्लिश के सेक्शन को, और मैंने क्या किया है कि ये जो जितने भी सेक्शंस हैं इनको पहले इंग्लिश में कवर किया है और जो सेकंड पार्ट है उसमें सारे सेक्शंस को हिंदी में लिखा है। एक अप्रोच ये हो सकती है। एक अप्रोच वो है जो हम कर रहे हैं कि स्क्रीन को दो पार्ट्स में डिवाइडेड कर देते हैं और एक साइड में हिंदी रहता है, एक साइड में इंग्लिश रहता है। That is the secondary approach जो हम लोग काफी लंबे समय से चला रहे थे। मैंने इस अप्रोच को ट्राई इसलिए किया है क्योंकि थोड़ा सा कभी-कभी विजिबिलिटी में हमको प्रॉब्लम होता था, खास करके जब कोई बड़ा सेक्शन होता था और बड़े सेक्शन होने की वजह से वो कई छह सात साइड स्लाइड तक चलता रहता था। तो अगर मैं इसमें ट्राई कर रहा हूं आज, अगर कोई भी बच्चा है जो हिंदी के थ्रू पढ़ता है सेक्शंस को या हिंदी के थ्रू ही समझता है, तो पहले आप कोशिश करके देखो, ट्राई इट आउट. अगर आप समझ पा रहे हो, क्योंकि मैं बोलता कंटिन्यूअसली हिंदी में ही हूं और हिंदी में जो ट्रांसलेशन है इस सेक्शंस का वो मैंने डाल रखा है इस पीपीटी के एंड में, जो आपको एप्लीकेशन के थ्रू मिल जाएगा। अगर आप मैनेज कर सकते हैं तो हम इस अप्रोच के थ्रू चल सकते हैं। अगर कोई भी शब्द है, कोई भी बात है जो आपको नहीं समझ में आ रही या कोई भी एक्सप्रेशन है जो नहीं समझ में आ रहा, आप मुझसे पूछ सकते हो फ्रीली। वैसे तो जो भी इंपॉर्टेंट टर्मिनोलॉजी होती है उसको मैं एक्सप्लेन करता ही हूँ, हिंदी में भी इंग्लिश में भी, बट इन एनी केस अगर कोई छूट जाए तो आप पूछ भी सकते हो, ठीक है। और अगर और भी किसी भी तरीके की कोई परेशानी हो तो मुझे बता सकते हो। ट्राई आउट करते हैं। इसमें थोड़ा सा मैंने देखा कि एक स्पेस बड़ा बन गया, पूरी स्क्रीन पे हमारा एक सेक्शन आ गया, जिससे क्या हो रहा है कि टूट नहीं रहा है। वो थोड़ा सा ना हमारा पढ़ाते पढ़ाते एक वो सीक्वेंस टूट जाता था, क्योंकि तीन लाइनें आ पाती थी, फिर तीन लाइन, फिर तीन लाइन, तो एक वो लह थोड़ी सी हिचक जाती है। तो देख लो, ट्राई कर लो, अगर नहीं होगा तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, उसमें भी हम तो चीजों को मैनेज कर लेंगे। बट लेट मी नो, किसी भी तरीके से कोई भी बच्चा सफर नहीं करना चाहिए। अगर कोई परेशानी हो, कोई भी दिक्कत हो तो भी बताना, and if you are able to manage it in that case also मेरे को बता दो। आज की क्लास ट्राई कर लो, उसके बाद मुझे बता देना, ठीक है। तो ये तो बात होगी पीपीटी की। अब आ जाओ कि हम पढ़ने क्या वाले हैं सीआरपीसी के अंदर। बच्चे सीआरपीसी के अंदर हमने कॉग्निजेंस की बात पढ़ ली है, सेक्शन 190 बहुत प्यारे तरीके से, बहुत बढ़िया तरीके से पढ़ा था। फिर मैंने आपको लास्ट क्लास में कुछ सेक्शंस ऐसे पढ़ाए थे, स्पेशली जिनकी शुरुआत 195 से हो रही थी, जहाँ पर मैंने उनको इस तरीके से रिप्रेजेंट किया था आपके सामने कि ये कॉग्निजेंस की जो पावर है हमारे मजिस्ट्रेट की, उसकी कुछ एक्सेप्शनल सिचुएशंस हैं। मतलब ऐसी स्थितियाँ हैं जहाँ पर ये जो मजिस्ट्रेट की पावर है under section 90 to take cognizance, उस पर कुछ रेस्ट्रिक्शंस लगाती हैं। फिर हमने देखा कि सेक्शन 195 के अंदर, 6 के अंदर, 7 के अंदर, 8 के अंदर अलग-अलग तरीके के सिनेरियोज में, अलग-अलग तरीके के बैकग्राउंड में रेस्ट्रिक्शंस लगाई जा रही थी। कुछ जगह पर रेस्ट्रिक्शंस ऐसी थी कि परमिशन चाहिए थी स्टेट गवर्नमेंट की या फिर सेंट्रल गवर्नमेंट की। कुछ जगह ऐसी थी कि चाहिए था कि वही पर्टिकुलर पर्सन, जैसे अगर पब्लिक सर्वेंट की बात है, वही बंदा कंप्लेन करे, या फिर कोर्ट है तो वही कोर्ट कंप्लेन करे जिसके साथ गड़बड़ हुई है। तो हमने इन कुछ रेस्ट्रिक्शंस को पढ़ा था। आज सबसे पहले यही जो हमारी चर्चा हो रही है, जो रेस्ट्रिक्शंस हैं over the power of the magistrate किसी भी केस का कॉग्निजेंस लेने के बारे में, पहले इस चर्चा को खत्म करेंगे। तो इस चर्चा में हमारा कुछ ज्यादा नहीं बचा हुआ है। We have got three sections left, तीन सेक्शंस बचे हुए हैं जिनकी हमें चर्चा करनी है। फिर हमारा ये रेस्ट्रिक्शंस वाला पार्ट भी खत्म हो जाएगा। ये है सेक्शन 198A, 198B और 199। ठीक है, 198 तक हमने लास्ट क्लास में कवर कर लिया था। ये तीन सेक्शंस में अभी करा दूँगा, 10 मिनट से ज्यादा नहीं लगेगा, बहुत सिंपल से सेक्शंस है। उसके बाद once we are done with this, तो ये चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा हमारा, चैप्टर नंबर 14। उसके बाद जो हमारा चैप्टर नंबर 15 है और चैप्टर नंबर 16 है, ये दो चैप्टर्स हमारी इस क्लास का और नेक्स्ट क्लास का एजेंडा रहेंगे। और ये जो दोनों ही चैप्टर हैं बच्चे, दे आर क्वाइट इंपॉर्टेंट, क्योंकि कॉग्निजेंस का जो अगला कदम है वो बड़ा महत्वपूर्ण होता है। क्योंकि कॉग्निजेंस में मैंने आपको बताया था कि कॉग्निजेंस का मतलब क्या है। Cognizance is the simple application of mind. कानूनी रूप से कुछ बहुत बड़ी काम तो हो नहीं रहा है, कोई बहुत बड़ी प्रक्रिया तो हो नहीं रही है। It is just a part of formality कि पुलिस, जो हमारा मजिस्ट्रेट साहब है, वो अपना एप्लीकेशन ऑफ माइंड कर रहे हैं ओवर ए कंप्लेंट और ए पुलिस रिपोर्ट, या फिर खुद की किसी इंफॉर्मेशन पे, या फिर थर्ड पर्सन से प्राप्त की गई किसी इंफॉर्मेशन पे। तो वो एप्लीकेशन ऑफ माइंड वाला फैक्टर था। पर जब एक बार कॉग्निजेंस ले लेते हैं, उसके बाद कुछ सीरियस स्टेप्स लेने होते हैं, प्रोसीजरली बहुत ही इंपॉर्टेंट होते हैं, और वो निर्धारित करते हैं कि कोई भी केस किस दिशा में जाएगा। और सबसे महत्वपूर्ण बात, ये ऐसी रिक्वायरमेंट्स है कि जिनके साथ अगर कुछ गड़बड़ हो गई तो वो जो पूरी प्रक्रिया है, वो जो पूरा ट्रायल है, उसमें दिक्कत आ जाती है। तो बहुत ज्यादा कॉन्सिक्वेंशियल है। तो एज अ स्टूडेंट तो आपको ये पता ही होना चाहिए, बट कल को लकीली मैं होप करूँगा कि सबका ये सपना पूरा हो, अगर आप उस गद्दी पे बैठो तो आपके लिए बड़े इंपॉर्टेंट सेक्शंस हैं ये, कि यहाँ पर आपकी गलती को माफ नहीं करता सीआरपीसी। तो हम पढ़ेंगे बच्चे अंडर चैप्टर 15 सेक्शन 200, 201, 202 और 203।
ये चारों सेक्शंस जो हमारा कॉग्निजेंस की स्थिति है उसका जस्ट नेक्स्ट स्टेप है, दी वेरी नेक्स्ट स्टेप, कि उसके बाद क्या करना है once you take the cognizance. उसके बाद जो हमारा चैप्टर नंबर 16 है, this is the formal starting of the proceedings. Chapter 16 mark करता है वो स्थिति जहाँ पर हम बोल सकते हैं कि कोर्ट के सामने कार्रवाई शुरू हो गई है। <coughs> अभी तक शुरू नहीं हुई है। कॉग्निजेंस लेने से कार्रवाई शुरू नहीं हो जाती। जैसा मैंने बोला, cognizance is the simple application of mind, कि मजिस्ट्रेट साहब अभी मूड ही बना रहे हैं। यही काम चैप्टर 15 में भी होगा जो नेक्स्ट स्टेप है। पर जो चैप्टर 16 है, that is the formal benchmark कि जिस उसके जैसे ही इधर आ जाते हो, अब जैसे ही आप चैप्टर 16 में एंटर करते हो from chapter 15, from that point onwards आप फॉर्मल लीगल प्रोसीडिंग्स का पार्ट हो गए हो। ठीक है, तो ये दोनों ही मैं आपको चैप्टर्स पढ़ाऊँगा। मतलब आज एक वो दिन है जहाँ पर हम असल कार्रवाइयों के बारे में जान पाएँगे, which is a very very important point and very good news for us, क्योंकि इस चीज के लिए हम बहुत लंबे समय से इंतजार कर रहे हैं। ठीक है, तो आइए बिना किसी को टाइम को वेस्ट करे शुरुआत करते हैं। ठीक है, और बहुत ही सिंपलिस्टिक मैनर में रखना है चीजों को। ये जो तीन सेक्शन है इनका कॉन्टेक्स्ट आपको पहले से पता है कि क्या है, रेस्ट्रिक्शंस हैं कॉग्निजेंस वाली बात पर। बस जहाँ पे भी आपने नोट्स को छोड़ा था ना अपनी लास्ट क्लास में, वहीं से कंटिन्यू करना। और जैसे ही सेक्शन 199 कंप्लीट हो जाए, अगर मैं भूल जाऊँ बताना, तो फिर दो तीन लाइन छोड़ना और फिर सेक्शन 200 से शुरुआत करना। ठीक है, उसको मिलाना मत, कंफ्यूज मत करना। आज बच्चे आपको आईपीसी की भी बार-बार जरूरत पड़ेगी, तो सभी से मैं चाहूँगा कि इंडियन पीनल कोड को अपने पास ही रखो और इनफैक्ट इस बात को हैबिट बना लो कि जब भी सीआरपीसी क्लास हो तो आई के पास आईपीसी और एविडेंस होना ही चाहिए, क्योंकि कभी भी जरूरत पड़ सकती है। तो आओ बच्चे सबसे पहला सेक्शन देखते हैं। और ये जो सबसे पहला सेक्शन है बड़ा सिंपल सा सेक्शन है, क्योंकि ये आईपीसी के द्वारा प्रोवाइडेड एक अपराध से जुड़ा हुआ है। है वही स्थिति, स्थिति वही है रेस्ट्रिक्शन वाली। ठीक है, पहले इस सेक्शन का नंबर याद करो, क्योंकि इसका नंबर याद करना बड़ा आसान है। सेक्शन 198 ए, सेक्शन 198 ए, और ये किसके बारे में बात करता है? प्रोसिक्यूशन ऑफ ऑफेंसेस। कौन से अपराधों के बारे में? जो अपराध सेक्शन 498 ए के अंदर कवर है। 498 ए किसका? इंडियन पीनल कोड का। आपने बहुत सुना होगा 498 ए सुना है, बहुत ज्यादा डिबेट चलता है, डिस्कशन चलता है, मिसयूज की बातें होती हैं, उसी सेक्शन 498 ए की बात होती है।
तो हमारा जो देखो कैसे याद रखोगे, सीआरपीसी का कौन सा है? 198 ए। किससे जुड़ा हुआ है? आईपीसी के 498 ए से। याद हो गया? और देखो बोलता क्या है ये सेक्शन, अभी मैं आपको 498 ए भी पढ़ाऊँगा, पर इसका थोड़ा सा कॉन्टेक्स्ट ले लो। यहाँ पे ये सेक्शन बोलता है कि कोई भी कोर्ट कॉग्निजेंस नहीं लेगा किसी भी ऐसे अपराध के बारे में सेक्शन 498 ए के अंदर आईपीसी के, ध्यान से देखना, जब तक कि पुलिस रिपोर्ट जिसके अंदर वो तथ्य लिखे होंगे, बहुत ध्यान से देखना, बहुत अलग सेक्शन है ये, जब तक कि पुलिस रिपोर्ट जिसमें वो तथ्य लिखे होंगे जिन तथ्यों के आधार पर बोला जा सकता है कि 498 ए का अपराध हुआ है, या फिर वो जो कंप्लेंट है जो किसी व्यक्ति ने की है जो खुद एग्रीव्ड होना चाहिए, कौन होना चाहिए? एग्रीव्ड होना चाहिए, या फिर उस एग्रीव्ड व्यक्ति के पिता, या फिर उसकी माता, या फिर उसका भाई, या फिर उसकी बहन, या फिर उसके पिता का या माता का भाई, मतलब मामा, चाचा, ताऊ, या फिर बहन, बुआ, मौसी। और अगर कोर्ट की परमिशन रही तो कोर्ट की परमिशन के साथ ऐसा कोई भी व्यक्ति जो उस एग्रीव्ड पर्सन से खून के नाते, शादी के नाते या एडॉप्शन के नाते जुड़ा हुआ है। बहुत ध्यान से सुनना, सुनने में थोड़ा सा आपको कॉम्प्लिकेटेड लग रहा होगा पर बिल्कुल भी नहीं है। इसको दो पार्ट में बांटना है। पहला पार्ट है पुलिस रिपोर्ट के बारे में, दूसरा पार्ट है कंप्लेंट के बारे में। आप सभी को पता है कि सेक्शन 190 के अंदर तीन ऑप्शन है मजिस्ट्रेट के पास। पहला ऑप्शन था कौन सा? कंप्लेंट का, ए के अंदर। दूसरा ऑप्शन था पुलिस रिपोर्ट का, और तीसरा था किसी अदर पर्सन की इंफॉर्मेशन या उसकी खुद की नॉलेज। तो यहाँ पे बात हो रही है पहले और दूसरे ऑप्शन की, पहला कंप्लेंट, दूसरा पुलिस रिपोर्ट। तो यहाँ पे बोला जा रहा है कि अगर कोई मजिस्ट्रेट को कॉग्निजेंस लेना है और कॉग्निजेंस लेने का आधार पुलिस रिपोर्ट है, मतलब सेक्शन 190 के सबसेक्शन 1 का बी लग रहा है, तो ये जरूरी है कि वो पुलिस रिपोर्ट के अंदर साफ-साफ वो तथ्य लिखे हों जिनसे जाहिर हो रहा हो कि सेक्शन 498 ए का अपराध हुआ है। जब पुलिस रिपोर्ट इतनी एक्सप्लिसिट होगी तभी मजिस्ट्रेट साहब कॉग्निजेंस ले पाएँगे, पहली बात। तो ये रेस्ट्रिक्शन हो गई किसके बारे में बच्चे? पुलिस रिपोर्ट के बारे में, कि पुलिस रिपोर्ट ऐसी होनी चाहिए जो क्लियरली एक्सप्लिसिटली उस 498 ए के अपराध को प्रत्यक्ष रूप से दिखाए।
दूसरा, अगर कॉग्निजेंस पुलिस रिपोर्ट के आधार पर नहीं बल्कि कंप्लेंट के आधार पर लिया जा रहा है, मतलब सेक्शन 190 के सब सेक्शन 1 के ए के अंदर लिया जा रहा है, तो ऐसी स्थिति में यह जरूरी है कि वो कंप्लेंट या तो उसी व्यक्ति ने, जो व्यक्ति एग्रीव्ड है, मैं आपको थोड़ी सी हिंट दे देता हूँ कि इसमें महिला ही एग्रीव्ड होती है, एक ऐसी महिला जो शादीशुदा है, तो एक महिला, जो महिला जिसके साथ गलत हुआ है, या तो वो महिला ही करेगी कंप्लेंट तभी मानी जाएगी, या फिर ये लोग कौन कौन, उसके पिताजी, माताजी, भाई, बहन, चाचा, मामा, ताऊ, बुआ, मौसी। तो कंप्लेंट को तभी स्वीकार किया जाएगा, कंप्लेंट के आधार पर कॉग्निजेंस तभी ली जाएगी जब इनमें से कोई कंप्लेंट फाइल करेगा। अगर इनमें से कोई भी कंप्लेंट फाइल कर रहा है तो फिर कोर्ट की कोई परमिशन लेने की जरूरत नहीं है, इनमें से कोई भी व्यक्ति जाके कंप्लेंट दे सकता है, या तो वो एग्रीड पर्सन खुद या फिर उसके ये सारे रिश्तेदार। पर अगर कोई व्यक्ति है जो उस महिला से, उस एग्रीड पर्सन से जुड़ा हुआ तो है, खून के नाते, शादी के नाते या एडॉप्शन के नाते, पर इन कैटेगरी में से किसी भी कैटेगरी में नहीं गिर रहा, मतलब इनके अलावा कोई दूसरा रिश्तेदार है, तो ऐसी स्थिति में उसे पहले परमिशन लेनी पड़ेगी, और जब उसे परमिशन मिल जाएगी तब ही उसके द्वारा दी गई कंप्लेन के आधार पर कॉग्निजेंस ली जा सकती है। ठीक है, तो मोटे तौर पर इसको तीन भाग में बांटना है सेक्शन को। पहला भाग है पुलिस रिपोर्ट के बारे में कि पुलिस रिपोर्ट क्लियरली कॉन्स्टिट्यूट करनी चाहिए उस ऑफेंस को। दूसरा भाग है कंप्लेंट के बारे में, और ये इन रिलेटिव्स के बारे में है कि ये लोग कंप्लेंट फाइल करेंगे तो चलेगा। और तीसरा भाग है उन रिलेटिव्स के बारे में जो इस कैटेगरी में नहीं गिर रहे। ये अलग क्यों है? क्योंकि इनको कोर्ट की पहले परमिशन लेनी पड़ेगी। ठीक है, तो दिस इज द सिनेरियो जो कॉग्निजेंस लेने के बारे में इंपॉर्टेंट रहता है जब हम सेक्शन 498 ए की बात करते हैं। हल्का सा ब्रीफली 498 ए को देख लेते हैं, जिससे कोई भी बच्चा अगर डाउट में हो, कंफ्यूजन में हो कि 498 है क्या, उसको भी थोड़ा सा रिलीफ मिले। फटाफट से बच्चे अपना स्टैट्यूट खोलो और सेक्शन 498 ए निकालो। मजेदार सेक्शन है, हमको समय लगेगा यहाँ तक पहुँचने में, पर इस पे बहुत क्वेश्चन अराइज होता है, बहुत सवाल पूछा जाता है। ठीक है, बहुत डिस्प्यूटेड सा सेक्शन है, देखेंगे। ये बच्चे चैप्टर नंबर 20 ए है हमारे आईपीसी का, और इस चैप्टर का टाइटल है ऑफ क्रुएलिटी बाय हस्बैंड और रिलेटिव्स ऑफ हस्बैंड। मतलब ऐसे अपराधों की बात करता है जहाँ पर कोई पति या पति के रिश्तेदार क्रुएलिटी करते हैं। तो देखो 498 ए क्या कह रहा है। 498 ए की हेडिंग है हस्बैंड और relative of husband of a woman subjecting her to cruelty. पति या पति के रिश्तेदारों के द्वारा एक महिला को प्रताड़ित किया जाना, उसके साथ क्रूर व्यवहार करना।
तो कोई भी व्यक्ति जो हस्बैंड है या हस्बैंड का रिलेटिव है, अगर वो उस पत्नी को उस महिला के साथ क्रूर व्यवहार करता है तो उसको सजा दी जाएगी और सजा के तौर पर उसे जेल भेजा जा सकता है तीन साल तक के लिए और साथ ही साथ उस पर फाइन भी लगाया जाएगा। तो जेल जाने की अवधि जो है वो तीन साल तक की है और साथ ही साथ फाइन का भी लगाया जाना ज़रूरी है। फिर एक्सप्लेनेशन को पढ़ने की ज़रूरत नहीं है अभी। तो यही जो अपराध है जो एक पति या पति के रिलेटिव्स किसी महिला के खिलाफ कर रहे हैं, किसी पत्नी के खिलाफ कर रहे हैं, उसी के बारे में है सेक्शन 498 है। तो ऐसे अपराधों की कॉग्निजेंस कोई भी मजिस्ट्रेट कब लेता है? अगर वो पुलिस रिपोर्ट है तो वो क्लियरली उस ऑफेंस को दर्शाए, अगर वो कंप्लेंट है तो इन लोगों के द्वारा हो या फिर इन लोगों के द्वारा है तो कोर्ट की लीव लेने के बाद। ठीक है, उम्मीद है आपको समझ में आ गया होगा स्ट्रक्चर। ठीक है, अब आता है सेक्शन 198 बी। अब ये जो सेक्शन 198 बी है ये थोड़ा सा इंटरेस्टिंग है, थोड़ा सा, बहुत ज्यादा नहीं, थोड़ा सा। क्यों? क्योंकि ये बात करता है कॉग्निजेंस ऑफ ऑफेंस की। देखो क्या बोलता है, ये बोलता है कि कोई भी कोर्ट कॉग्निजेंस नहीं लेगा किसी भी ऐसे अपराध की जो अपराध है हमारे आईपीसी के, मैंने बोला ना आज आईपीसी साथ में रखना पड़ेगा, हमारे आईपीसी के सेक्शन 376 बी के अंदर। अब 376 देख के आप इतना तो समझ गए होंगे कि कुछ ना कुछ कहानी सेक्सुअल ऑफेंस की है, रेप की है। तो क्या बोला जा रहा है कि 376 बी के अंदर जो अपराध बताया गया है उसकी कॉग्निजेंस नहीं लिया जाएगा अगर वो जो लोग इन्वॉल्व हैं उस अपराध के अंदर वो मैरिटल रिलेशनशिप से बंधे हुए हैं, मतलब शादीशुदा संबंध में बजे बंधे हुए हैं। और कब तक कॉग्निजेंस ली जाएगी? जब तक कॉग्निजेंस नहीं ली जाएगी जब तक पूरी तरीके से सेटिस्फेक्शन ना हो जाए उन तथ्यों के बारे में जो तथ्य सीधी ओर इशारा करें उस अपराध की तरफ। और ये तथ्यों के बारे में जानकारी जो किसी कंप्लेन से आ रही है, ये जरूरी है कि वो कंप्लेन केवल और केवल उस महिला के द्वारा, उस पत्नी के द्वारा ही फाइल की जानी चाहिए जिसके खिलाफ वो 376 बी का अपराध हुआ है।
तो दो बातें हैं, दो रिक्वायरमेंट्स हैं कॉग्निजेंस लेने की सेक्शन 376 बी के अंदर ऑफेंस के बारे में। पहला, वो जो कंप्लेंट है, जो कंप्लेंट है वो एक्सप्लिसिट होनी चाहिए, मतलब उसमें सफिशिएंट इंफॉर्मेशन होनी चाहिए जो क्लियरली दिखाए कि सेक्शन 376 बी का अपराध हुआ है। और दूसरा, जो कंप्लेनेंट है वो हमेशा वाइफ ही होनी चाहिए, वही महिला होनी चाहिए जिसके साथ सेक्शन 376 बी का अपराध हो रहा है। तो ये एक कंप्लेंट के बारे में रिक्वायरमेंट है, एक कंप्लेनेंट के बारे में रिक्वायरमेंट है। जल्दी से देख लेते हैं बच्चे सेक्शन 376 बी ऑफ आईपीसी, उस बारे में भी क्लैरिटी ले लेते हैं। तो 376 का जो बी है हमारे आईपीसी का, अब देखो रेप तो भैया एक सीरियस ऑफेंस है और हर तरीके की डिबेट भी चलती है समाज के अंदर, पर देखते हैं सेक्शन 376 बी क्या कहता है। सेक्शन 376 बी का टाइटल है बच्चे, sexual intercourse by husband upon his wife during separation. During separation मतलब सेक्स किया जा रहा है या सेक्सुअल इंटरकोर्स किया जा रहा है पति के द्वारा अपनी पत्नी के साथ, और ऐसे समय पर जब वो दोनों सेपरेटेड हैं, अलग हैं। तो कोई भी व्यक्ति जो सेक्सुअल इंटरकोर्स करता है अपनी खुद की पत्नी के साथ, जो पत्नी उससे अलग रह रही है, और अलग रहने की वजह कोई डिग्री ऑफ सेपरेशन भी हो सकती है, जैसे हमने हिंदू मैरिज एक्ट के अंदर पढ़ा था, याद है, judicial separation section 10 of Hindu marriage act, कोई ऐसी स्थिति है, या फिर किसी भी वजह से अलग रह रही है। पर ये जो सेक्सुअल इंटरकोर्स किया गया पति के द्वारा, ये बिना महिला की कंसेंट के साथ किया गया, मतलब जोर जबरदस्ती से किया गया। तो ऐसी स्थिति में ये जो पति है उसको जो सजा हो सकती है, वो सजा बच्चे वो 2 साल से कम नहीं होगी और ज्यादा से ज्यादा वो 7 साल तक हो सकती है। जो, जो सजा की अवधि है, जो इम्प्रिजनमेंट की अवधि है, वो 2 से लेके 7 साल के बीच में होती है। वैसे तो ऐसे अपराध बहुत कम है हमारे आईपीसी के अंदर जिसमें कोई मिनिमम पनिशमेंट बताई गई है कि मतलब इतने के लिए तो जेल में जाना ही पड़ेगा, पर उनमें से ये एक सेक्शन है जो बोलता है कि ऐसा पति कम से कम 2 साल के लिए तो जेल में जाएगा ही जाएगा, पर ज्यादा से ज्यादा वो 7 साल के लिए जेल में जा सकता है। पर ऑफेंस की रिक्वायरमेंट्स क्या है? ऑफेंस की सबसे पहली रिक्वायरमेंट है कि वो जो वाइफ है वो सेपरेटली रह रही हो, अलग से रह रही हो, फिर चाहे उसके सेपरेटली रहने की वजह कोई डिक्री हो या फिर अदरवाइज हो। दूसरी रिक्वायरमेंट है कि हस्बैंड जो है वो सेक्सुअल इंटरकोर्स करता है without consent. Husband sexual intercourse करता है विदाउट कंसेंट।
जब ये दोनों रिक्वायरमेंट सेटिस्फाई होती हैं तब उसको ये पनिशमेंट दी जा सकती है। और सीआरपीसी कहता है कि अगर ऐसा कोई भी अपराध के बारे में कंप्लेन प्राप्त हो रही है तो वो कंप्लेन ऐसी होनी चाहिए जिसमें क्लियरली ये बातों की क्लैरिटी हो कि पहली बात कि पत्नी अलग रह रही हो, इस बात की क्लैरिटी होनी चाहिए उस कंप्लेन के अंदर, और दूसरा पति ने सेक्सुअल इंटरकोर्स किया है बिना वाइफ की कंसेंट के, इस बात के बारे में क्लैरिटी होना चाहिए। और साथ ही साथ जो कंप्लेनेंट है वो खुद वो महिला ही होनी चाहिए, वो वाइफ ही होनी चाहिए जिसके साथ ये अपराध किया गया है, तभी कोई मजिस्ट्रेट कॉग्निजेंस ले पाएगा। ठीक है, उम्मीद है आपको ये सेक्शन भी समझ में आ गया होगा। ठीक है, अब चलते हैं बच्चे आखिरी सेक्शन पे। अब ये जो सेक्शन है ये थोड़ा सा लेंदी है और इंपॉर्टेंट भी है, और ये आखिरी रेस्ट्रिक्शन है हमारे कॉग्निजेंस के मामले में। तो हमारा जो सेक्शन 199 है इसका कॉन्टेक्स्ट देख लो। इसका कॉन्टेक्स्ट है डिफेमेशन। डिफेमेशन से जुड़े हुए अपराधों के बारे में रेस्ट्रिक्शंस लगाता है। अब डिफेमेशन का मतलब क्या होता है? डिफेमेशन का आम मतलब तो वैसे तो बच्चे बहुत इलेबोरेटेड डेफिनेशन है हमारे आईपीसी के अंदर, पर आम मतलब है मानहानि करना, किसी की, किसी की रेपुटेशन को हर्ट करना। तो वैसे जो अपराध होते हैं उनके बारे में रेस्ट्रिक्शन लगाई जा रही है। तो देखो बोला जा रहा है कि कोई भी कोर्ट कॉग्निजेंस नहीं लेगा किसी भी ऐसे अपराध के बारे में जिसकी सजा जो है चैप्टर नंबर 21 के अंदर दी गई है आईपीसी। तो जैसे पिछले जो दो सेक्शन थे वहाँ पे तो क्लियरली किसी पर्टिकुलर सेक्शन की बात हो रही थी, जैसे 198 ए के अंदर 498 ए की बात हो रही थी और 198 बी के अंदर 376 बी की बात हो रही थी। पर यहाँ पर किसी सेक्शन को रेफरेंस ना देके बल्कि आईपीसी के पूरे के पूरे चैप्टर को दिया जा रहा है रेफरेंस, और वो कौन सा चैप्टर है? 21, अभी पढ़ाऊँगा आपको। और क्या बोला जा रहा है कि चैप्टर 21 के अंदर जो भी अपराध लिखे हुए हैं उनके बारे में मजिस्ट्रेट साहब कॉग्निजेंस नहीं लेंगे जब तक कंप्लेन नहीं फाइल की जाएगी उस अपराध के बारे में किसी ऐसे व्यक्ति के द्वारा जो एग्रीव्ड है, मतलब जिसके साथ अपराध हुआ है, जो एग्रीव्ड है उस डिफेमेशन से, जब तक वो कंप्लेन फाइल नहीं करेगा तब तक कॉग्निजेंस नहीं ली जा सकती मजिस्ट्रेट साहब के द्वारा। पर इसकी कुछ लिमिटेशंस है। अगर वो जो व्यक्ति है जिसकी रेपुटेशन खराब हुई है, जिसका डिफेमेशन हुआ है, अगर उसकी उम्र 18 साल से कम है, क्या है? मतलब वो माइनर है, आसान भाषा में बोलूं, या फिर वो इडियट है, लुनेटिक है, मतलब अनसाउंडनेस ऑफ माइंड से सफर कर रहा है, या फिर वो सिकनेस से सफर कर रहा है, किसी भी इन्फर्मिटी से बीमार है, इन्फर्म है, ठीक है, मतलब किसी भी ऐसी स्थिति में है जिसकी वजह से वो सक्षम नहीं है खुद से कंप्लेन फाइल करने में, या फिर वो एक महिला है जो कस्टम्स की वजह से, रीति रिवाजों की वजह से आमतौर पर पब्लिक में नहीं आती है, मतलब पर्दानशीन लेडी है। तो ऐसी सिचुएशंस में ऐसे लोगों के बारे में कंप्लेन फाइल की जा सकती है किसी दूसरे व्यक्ति के द्वारा भी, पर दूसरे व्यक्ति के द्वारा कंप्लेन फाइल करने से पहले यह जरूरी होगा कि कोर्ट की परमिशन ली जाए, और कोर्ट परमिशन तब ही देगा जब वो सेटिस्फाई हो जाएगा कि वो जो पर्टिकुलर पर्सन है जिसके साथ वो अपराध हुआ है वो इनमें से किसी कैटेगरी में गिर रहा है। तो एक बार जब परमिशन मिल गई तब ही कोई दूसरा व्यक्ति कंप्लेन फाइल कर सकेगा किसी भी ऐसे अपराध के बारे में। ठीक है, तो सबसे पहली बात क्या है कि जो हमारा चैप्टर 21 है आईपीसी का, अगर उसके अंदर कोई भी अपराध हुआ है तो उसके बारे में कॉग्निजेंस नहीं लेंगे मजिस्ट्रेट साहब जब तक उसके बारे में कंप्लेन वही व्यक्ति ना करे जिसके साथ वो अपराध हुआ है, मतलब एग्रीव्ड पर्सन ना करे। पर इसकी कुछ एक्सेप्शंस हैं, और वो एक्सेप्शंस हैं माइनर लोगों के फेवर में, अनसाउंड माइंड लोगों के फेवर में, इन्फर्म या सिक लोगों के फेवर में, या फिर पर्दा नशीन लेडीज के फेवर में, कि उनके बिहाफ पे कोई दूसरा व्यक्ति कंप्लेन फाइल कर सकता है, पर उसके बारे में पहले प्रायर परमिशन लेनी पड़ती है। ठीक है, क्लियर है सब कुछ? एक सेकंड के लिए बच्चे चैप्टर 21 को देख लेते हैं कि हमारा ये जो चैप्टर 21 है आईपीसी का, जिसके बारे में ये पूरा का पूरा सेक्शन बनाया गया है, उसमें कौन-कौन से अपराध आते हैं, जिससे हमारी थोड़ी सी अंडरस्टैंडिंग डेवलप होगी, वरना थोड़ा सा भी ब्लैंक ब्लैंक सा लग रहा है। ठीक है, तो जल्दी से खोलो बच्चे चैप्टर 21 को अपने कंटेंट के पेज पे। आपका चैप्टर 21 है, उसका टाइटल है ऑफ डिफेमेशन, मतलब डिफेमेशन से जुड़े हुए अपराध है। इसमें एक सेक्शन है 499 जो डिफेमेशन की बात करता है, 500 डिफेमेशन का पनिशमेंट देता है। 501 देखिए, 501 प्रिंटिंग और एनग्रेविंग की बात करता है, ऐसे सब्जेक्ट मैटर की जो डिफेमेटरी है, मतलब कोई भी चीज है लिखित रूप में है जो डिफेमेटरी नेचर की है, जिससे किसी की रेपुटेशन पे बुरा प्रभाव पड़ेगा। अगर कोई भी व्यक्ति उसको प्रिंट कर रहा है, उसको एनग्रेव कर रहा है, तो वो सजा का पात्र होता है सेक्शन 501 के अंदर। 502 को देखिए, सेल ऑफ प्रिंटेड और एनग्रेव्ड सब्सटेंस कंटेनिंग डिफेमेटरी मैटर। 502 के अंदर वो व्यक्ति पकड़ा जा रहा है जो इसी चीज को, जो डिफेमेटरी है, जो रेपुटेशन को अफेक्ट कर रही है, जिसको प्रिंट किया गया था, जिसको एनग्रेव किया गया था, उसको बेच रहा है। ठीक है, तो 501 के अंदर प्रिंट करने वाला, एनग्रेव करने वाला पकड़ रहा जा रहा है, और 500 के दो के अंदर बेचने वाला। तो ये जो सारे लोग हैं, ये जो सारे अपराध हैं, इनके बारे में मजिस्ट्रेट साहब कॉग्निजेंस कब लेते हैं? केवल तब जब वो जो एग्रीड पर्सन, एग्रीड पर्सन मतलब जिसकी रेपुटेशन खराब हुई है इस एनग्रेविंग की वजह से, प्रिंटिंग की वजह से, इस डिफेमेशन की वजह से या सेल की वजह से, जब तक वो कंप्लेन फाइल नहीं करता। और उन एक्सेप्शनल सिचुएशंस में कोई दूसरा व्यक्ति with the permission of the court. ठीक है, क्लैरिटी है। अब देखो सबसेक्शन 2 को, जब भी कोई अपराध हमारे चैप्टर 21 में गिरता है, जिसकी हमने डिस्कस करी है, और वो अपराध किसी भी ऐसे व्यक्ति के खिलाफ किया गया है जो व्यक्ति उस समय पर जब वो अपराध हुआ है, मतलब जब वो डिफेमेशन हुआ है, उस समय पर भारत का प्रेसिडेंट है, भारत का राष्ट्रपति है, या फिर वाइस प्रेसिडेंट है भारत का, या फिर किसी भी राज्य का गवर्नर है, या फिर एडमिनिस्ट्रेटर है किसी भी यूनियन टेरिटरी का, या फिर मंत्री है, मिनिस्टर है। अब वो मिनिस्टर केंद्रीय सरकार में भी हो सकता है, राज्य सरकार में भी हो सकता है, या किसी यूनियन टेरिटरी में हो सकता है, या फिर कोई भी पब्लिक सर्वेंट है जो केंद्र सरकार के लिए या फिर राज्य सरकार के लिए काम कर रहा है। ठीक है, तो अगर ये सारी स्थितियाँ हैं, इनमें से कोई भी सिचुएशन बन रही है कि डिफेमेशन तो हो रहा है चैप्टर 21 के अंदर, पर वो डिफेमेशन किसी आम व्यक्ति के खिलाफ नहीं हो रहा, आप जैसे मेरे जैसे लोगों के खिलाफ नहीं हो रहा, पर हो रहा है इन कैटेगरी ऑफ लोगों के खिलाफ, president, vice president, governor, administrator, minister, public servant. तो ऐसी सिचुएशन में सबसे पहली बात तो ये है कि जो कॉग्निजेंस है वो कॉग्निजेंस मजिस्ट्रेट साहब नहीं लेंगे। जैसे हमने सेक्शन 190 में पढ़ा था कि आमतौर पर कॉग्निजेंस कौन लेता है? मजिस्ट्रेट ऑफ फर्स्ट क्लास, और with the permission of chief judicial magistrate, magistrate of second class.
कोर्ट ऑफ सेशन तो कॉग्निजेंस लेने का काम ही नहीं है कोर्ट ऑफ सेशन का। कोर्ट ऑफ सेशन का तो आम काम है कि वो ट्रायल कंडक्ट कराता है। ये बात हमने सेक्शन 192 के अंदर भी पढ़ी थी कि कोर्ट ऑफ सेशन जो है, सेशन कोर्ट है, उसके बारे में जो केसेस हैं उनकी कॉग्निजेंस मजिस्ट्रेट ही लेता है, और अगर वो कोर्ट ऑफ सेशन का केस होता है तो ट्रायल चलाने के लिए कोर्ट ऑफ सेशन के पास भेज देता है, पर कॉग्निजेंस आम परिस्थितियों में मजिस्ट्रेट ही लेता है, मजिस्ट्रेट साहब लेते हैं। पर ये एक ऐसा सेक्शन है, सब सेक्शन, सेक्शन 199 का सब सेक्शन 2, ये एक ऐसी परिस्थिति है, बहुत एक्सेप्शनल सिचुएशन, जहाँ पे किसी केस का कॉग्निजेंस बच्चे, कभी ये सवाल भी आ सकता है आपके ऑब्जेक्टिव टाइप में कि किसी केस का कॉग्निजेंस कोर्ट ऑफ सेशन लेता है, ठीक है, पर कोर्ट ऑफ सेशन भी जब कॉग्निजेंस लेगा ऐसी परिस्थितियों में उसके ऊपर भी रेस्ट्रिक्शन लागू होगी। और वो रेस्ट्रिक्शन क्या है कि अगर ये लोग इन्वॉल्व हैं डिफेमेशन के बारे में तो कॉग्निजेंस नहीं लेगा जब तक कोर्ट, कोर्ट ऑफ सेशन, जब तक कि कंप्लेंट ना फाइल की जाए उसके सामने, किसके द्वारा? पब्लिक प्रोसिक्यूटर के द्वारा, सरकारी वकील के द्वारा। और वो जो पब्लिक प्रोसिक्यूटर है वो जो कंप्लेंट फाइल करेगा वो उसका राइटिंग में होना जरूरी है, लिखित रूप में होना जरूरी है। तो जब भी ये लोग इन्वॉल्व होते हैं चैप्टर 21 के प्रोवाइडेड द्वारा प्रोवाइडेड अपराधों में, तो उसके दो कॉन्सिक्वेंस होते हैं बच्चे। पहला कॉन्सिक्वेंस होता है कि कॉग्निजेंस मजिस्ट्रेट नहीं कोर्ट ऑफ सेशन लेता है, और दूसरा जो कॉग्निजेंस भी लेता है कोर्ट ऑफ सेशन वो केवल और केवल कंप्लेंट पे लेता है, किसकी? पब्लिक प्रोसिक्यूटर की। आम परिस्थितियों में कौन कंप्लेंट फाइल कर रहा था? वही एग्रीव्ड पर्सन। यहाँ पे तो एग्रीव्ड बेचारा प्रेसिडेंट होगा, वाइस प्रेसिडेंट होगा, गवर्नर होगा, एडमिनिस्ट्रेटर होगा, मिनिस्टर होगा, पब्लिक सर्वेंट होगा, वो लोग नहीं कर रहे कंप्लेंट फाइल, उनके बिहाफ पे पब्लिक प्रोसिक्यूटर करेगा। और केवल और केवल जब पब्लिक प्रोसिक्यूटर करेगा तब केवल और केवल कोर्ट ऑफ सेशन कॉग्निजेंस ले सकेगा। तो ये दो बड़े इंपैक्ट पड़ते हैं जब ऐसे लोग इन्वॉल्व होते हैं, किसमें? डिफेमेशन के अपराध में। ठीक है, उम्मीद है समझ में आ रही है बातें। अगर कोई समझ, बात समझ में ना आए तो पूछ लेना। Now come to subsection 3। Her complain जिसकी बात अभी हमने सबसेक्शन 2 के अंदर करी, मतलब वही प्रेसिडेंट वाली सिचुएशंस, ये जरूरी है कि वो कंप्लेन सीधे रूप से उन तथ्यों को उजागर करे जिससे क्लियर हो जाए कि चैप्टर 21 के अंदर डिफेमेशन से जुड़ा हुआ कोई भी अपराध किया गया है।
ठीक है? और वो इतना डिटेल में होना चाहिए जितनी डिटेल सफिशिएंट मानी जा सकती है उस एक्यूज्ड व्यक्ति के लिए जिसके खिलाफ ये एलिगेशन लगाई जा रही है कि उसने डिफेमेशन का अपराध किया है। तो कहने का मतलब है सबसेक्शन थ्री के अंदर, वैसे तो बच्चे मैं आपको बताऊँ, कोई भी कंप्लेंट, कोई भी, नॉट नेसेसरीली 199 की जरूरी नहीं है, कोई भी कंप्लेंट जो फाइल की जाती है कभी भी सेक्शन 190 के सबसेक्शन 1 के ए के अंदर, इट इज ऑलवेज रिक्वायर्ड कि वो कंप्लेंट अपने आप में सफिशिएंट डिटेल्स को प्रोवाइड करे। जैसे कि उसमें वो तथ्य होने चाहिए जिससे क्लियरली पता चले कि कोई अपराध हुआ है, सबसे पहला पॉइंट। दूसरा, अगर हो सके तो यह भी जरूरी है कि उस कंप्लेंट के अंदर अलीज किया जाए कि वो अपराध किसने किया। तो ये दो चीजें ऐसी हैं, और कभी-कभी ये भी जरूरी हो जाता है कि कंप्लेंट के अंदर ये भी लिखा हो कि कोई भी अपराध किन परिस्थितियों में हुआ। तो ये बेसिक रिक्वायरमेंट्स होती हैं किसी भी कंप्लेंट की, हर एक कंप्लेंट में इस बात की जरूरत होती है। पर जब हम स्पेसिफिकली सबसेक्शन बनाकर इस बात पर जोर डालते हैं कि वो जो कंप्लेंट है वो सफिशिएंट होनी चाहिए, तो उसका प्रभाव कुछ ज्यादा ही पड़ता है, नो डाउट। वही काम ये सबसेक्शन थ्री के अंदर हो रहा है। ये जो बातें बोल रहे हैं ये कुछ नई बातें नहीं बोल रहे हैं, बातें वही हैं जो पहले से ही पूरी होनी चाहिए, पर उन पे एम्फेसिस बहुत ज्यादा है। और वो एम्फेसिस ये है कि वो कंप्लेंट जो है, जो पब्लिक प्रोसिक्यूटर साहब दे रहे हैं, वो सफिशिएंट डिटेल के साथ होनी चाहिए, जो एक्यूज्ड को बता पाए कि किस अपराध के बारे में हो रही है बात। और सबसेक्शन फोर जो है उसमें एक और रिक्वायरमेंट जोड़ देता है। वो बोलता है कि सबसेक्शन टू के अंदर, मतलब वही प्रेसिडेंट वाली सिचुएशन में, कोई भी कंप्लेंट नहीं में फाइल की जाएगी किसी भी पब्लिक प्रोसिक्यूटर के द्वारा। हमने पढ़ा ना कि उन परिस्थितियों में कौन करता है complaint, public prosecutor. Subsection four कह रहा है कि कोई भी पब्लिक प्रोसिक्यूटर कंप्लेन नहीं करेगा सबसेक्शन टू के अंदर जब तक कि उसके पास प्रीवियस सैंक्शन ना हो, प्रीवियस परमिशन ना हो। और किसकी चाहिए प्रीवियस परमिशन? प्रीवियस परमिशन चाहिए स्टेट गवर्नमेंट की। अगर जो डिफेमेशन हुआ है वो स्टेट के गवर्नर का हुआ है या फिर स्टेट गवर्नमेंट के किसी मिनिस्टर का हुआ है। हमने कई सारे लोग पढ़े थे ना, president, vice president, governor, administrator, minister, public servant. तो अगर डिफेमेशन हुआ है किसी गवर्नर का हुआ है या फिर स्टेट लेवल के मिनिस्टर का हुआ है, तो प्रीवियस सैंक्शन पब्लिक प्रोसिक्यूटर को किससे लेनी पड़ेगी? स्टेट गवर्नमेंट से।
ठीक है? और अगर डिफेमेशन किसी पब्लिक सर्वेंट का हुआ है, जो पब्लिक सर्वेंट राज्य के लिए काम करता है, राज्य सरकार के लिए काम करता है, तो स्टेट लेवल का जो पब्लिक सर्वेंट है उसके बारे में भी अगर उसका डिफेमेशन हुआ है तो उसके बारे में भी सैंक्शन स्टेट गवर्नमेंट देगा। तो गवर्नर के बारे में, स्टेट लेवल के मिनिस्टर के बारे में और स्टेट लेवल के पब्लिक सर्वेंट के बारे में परमिशन कौन देती है? स्टेट गवर्नमेंट। लॉजिकल है, ठीक है, क्लियर है। और बाकी सब लोगों के बारे में, जैसे कि president, vice president, union territory के एडमिनिस्ट्रेटर्स, वो पब्लिक सर्वेंट जो यूनियन के लिए काम कर रहे हैं, इन सभी लोगों के बारे में परमिशन किससे लेनी होती है पब्लिक प्रोसिक्यूटर को? सेंट्रल गवर्नमेंट से। किससे लेनी होती है? सेंट्रल गवर्नमेंट से। ठीक है। Now come to subsection 5। कोई भी कोर्ट ऑफ सेशन, अब कोर्ट ऑफ सेशन क्यों लिखा है वो तो आप समझ गए ना, क्योंकि सबसेक्शन 2 के अंदर सबसे पहली बात हमने क्या पढ़ी थी कि उन सारी परिस्थितियों में जो कॉग्निजेंस है वो मजिस्ट्रेट नहीं बल्कि कोर्ट ऑफ सेशन लेता है। तो सबसेक्शन 5 उसी के बारे में है। ये कहता है कि कोई भी कोर्ट ऑफ सेशन कॉग्निजेंस नहीं लेगा सबसेक्शन 2 के अंदर जब तक कि वो जो कंप्लेंट है जो पब्लिक प्रोसिक्यूटर के द्वारा फाइल की जा रही है प्रीवियस सैंक्शन के साथ, वो कंप्लेंट 6 महीने के अंदर फाइल ना की गई हो। मतलब ये भी जरूरी है। मतलब क्या क्या रिक्वायरमेंट्स पढ़ ली? पहली रिक्वायरमेंट हमने पढ़ी कि कंप्लेंट जो है वो पब्लिक प्रोसिक्यूटर फाइल करेगा। दूसरी हमने पढ़ी कि पब्लिक प्रोसिक्यूटर कंप्लेंट फाइल करेगा प्रीवियस सैंक्शन लेने के बाद। और अब तीसरी बात क्या पढ़ रहे हैं, ये जरूरी है कि वो पब्लिक प्रोसिक्यूटर प्रीवियस सैंक्शन लेने के बाद कंप्लेंट फाइल करे विद इन 6 मंथ्स। अगर छह, अगर उस अपराध के होने के 6 महीनों के बाद कंप्लेंट फाइल की जाती है किसी भी पब्लिक प्रोसिक्यूटर के द्वारा, तो हमारे कोर्ट ऑफ सेशन के पास पावर नहीं है कि वो उस अपराध के बारे में कॉग्निजेंस ले ले। तो लिमिटेशन पीरियड भी एक्सप्लिसिट प्रोवाइड किया गया है और वो है बच्चे 6 महीने का। और आखिरी सबसेक्शन है कि जो भी बातें हमने पढ़ी बच्चे, इतनी सारी बातें पढ़ ली, देखो स्ट्रक्चर को समझ लो हमारे इस सेक्शन के। हमारा जो सेक्शन 199 हमने अभी पढ़ा, ये किसके बारे में था? डिफेमेशन के बारे में था, चैप्टर नंबर 21 के बारे में। इसका जो सबसेक्शन 1 था वो यूनिवर्सल सेक्शन था, मतलब आम परिस्थिति जहाँ पर आप जैसे मेरे जैसे लोगों का डिफेमेशन हो रहा है। और वहाँ पर तो बस इतनी सी बात की गई थी कि डिफेमेशन हो रहा है तो जो कंप्लेंट है वो एग्रीव्ड पर्सन ही फाइल करेगा जिसका डिफेमेशन हुआ है। अगर मेरा हुआ है तो मैं ही करूँगा। हाँ, कुछ परिस्थितियों में अगर मैं अनसाउंड माइंड का हूँ या फिर मेरे को कोई परेशानी है, कोई प्रॉब्लम है, या मैं पर्दा नशीन लेडी हूँ, तो कोई और कर सकता है, पर विद दी प्रीवियस सैंक्शन। तो सबसेक्शन 1 था वो तो आम परिस्थितियों में था।
पर बाकी के जो सबसेक्शन थे from subsection two to subsection five, इनके अंदर जो सारी की सारी कहानी थी वो वहाँ उस सिचुएशन के बारे में थी जहाँ पे जो डिफेमेशन है वो बड़े लोगों का हो रहा था, जैसे president, vice president, governor, ministers, administrators, public servants. तो उसके बारे में नियम कानून और रेस्ट्रिक्शंस लगाए जा रहे थे। अब ये जो सबसेक्शन सिक्स है, ये जो आखिरी सबसेक्शन है, ये क्लैरिफिकेशन है, इसी स्ट्रक्चर का क्लैरिफिकेशन है। बोलता है कि जो भी बात हमने खास खास पढ़ी उससे फर्क नहीं पड़ेगा किसी भी ऐसे व्यक्ति के अधिकार पर जो अधिकार उसका कंप्लेंट फाइल करने का है, किसी भी ऐसे अपराध के बारे में जो चैप्टर 21 के अंदर हुआ है कि वो उस कंप्लेन को मजिस्ट्रेट के सामने फाइल कर सकेगा और उस मजिस्ट्रेट के पास भी कॉग्निजेंस रहेगी। तो कहने का मतलब है, मतलब ये बात हमको पहले से पता है, पर जो हमारा सबसेक्शन सिक्स है वो क्लैरिफिकेशन दे रहा है कि कहीं कंफ्यूज मत हो जाना। मतलब डिफेमेशन के हर केस के अंदर कोर्ट ऑफ सेशन नहीं आएगा, court of section session picture में तभी आएगा जब स्थिति सबसेक्शन दो से लेके पाँच के बीच की बन रही होगी। मतलब वो प्रेसिडेंट, गवर्नर, वो सारे लोग आ रहे होंगे। आप जैसे, मेरे जैसे लोगों की परिस्थिति में जो कॉग्निजेंस लेने की पावर है वो सेक्शन 190 के अंदर ही रहेगी और मजिस्ट्रेट ऑफ फर्स्ट क्लास ही कॉग्निजेंस लेगा। तो कोई भी अगर आम व्यक्ति है उस कैटेगरी में नहीं गिर रहा है जो सबसेक्शन टू के अंदर प्रोवाइडेड है, तो वहाँ पर तो आम प्रक्रिया चलेगी कि आप मजिस्ट्रेट के पास जाके कंप्लेन फाइल करोगे और वो कॉग्निजेंस लेगा। बस सबसेक्शन वन के अनुसार ये जरूरी है कि कंप्लेंट एग्रीव्ड पर्सन ही फाइल करे। तो बस एक, एक प्रकार का क्लैरिफिकेशन है, उससे ज्यादा कुछ भी नहीं। ठीक है, तो ये था बच्चे हमारा सेक्शन 199 जो आखिरी रेस्ट्रिक्शन थी मजिस्ट्रेट साहब की कॉग्निजेंस लेने की पावर पे। अब मुझे फटाफट से यस टाइप करके बता दो, अगर आप सभी लोगों को पूर्णतः क्लैरिटी मिल गई है कॉग्निजेंस के बारे में, कॉग्निजेंस के ऊपर लगने वाली रेस्ट्रिक्शंस के बारे में, मतलब सेक्शन 190 से लेके 199 तक की कहानी अगर आपको पूर्णतः समझ में आ गई है तो आप कॉन्फिडेंटली एक बार यस टाइप कर दो। ठीक है, क्योंकि अब जो है हम थोड़ा सा सीरियस हो रहे हैं। सीरियस तो मतलब हम शुरू से ही हैं, बट थोड़ा और ज्यादा सीरियस हो रहे हैं। The next stage, the next stage today we are going to move to two, two very important stages of CrPC. तो आज की ये जो दो क्लासेस हैं they are going to be very very important. ठीक है, अब दस सेकंड लूँगा बच्चे, दस सेकंड में अपने ब्रेक उस दिमाग को भी शांत करो और अपने नोट्स में तीन लाइनों को खाली छोड़ दो फटाफट से। अब आ रहे हैं बच्चे हम लोग चैप्टर नंबर फोर्टीन पे।
नहीं, अब आ रहे हैं हम लोग चैप्टर नंबर 15 से, 14 हमने कंप्लीट कर लिया। अभी ये जो चैप्टर नंबर 15 है इसमें बच्चे चार सेक्शंस हैं, सेक्शन 200, 201, 202, 203। चारों ही सेक्शन वैसे प्रत्यक्ष रूप से मैं बताऊँ, पहली बार तो बच्चे देखो किसी भी चीज को समझने में समय लगता है, थोड़ा सा हमको एफर्ट डालना पड़ता है, पर प्रत्यक्ष रूप से नॉर्मली अगर उसको जज करूँ, बहुत सिंपल से section, they are very simple, बहुत सिंपल, बहुत लॉजिकल बात कहते हैं जो एक बार में आपके दिमाग को स्ट्राइक करेगी, कुछ भी उसमें रॉकेट साइंस नहीं है, ठीक है। बस सुनते चलना, चीजों को समझते चलना। सीआरपीसी के अंदर ये बड़ा जरूरी होता है कि अभी तक जितना हमने ज्ञान प्राप्त किया है ना, वो हमारे दिमाग में हो। बच्चा स्ट्रगल तभी करता है जब उसको पहले की चीजें या तो समझ में नहीं आई या उसने कवर नहीं करी। अगर आप अभी तक चीजों को समझ आए हो, मतलब 199 तक आप पहुँचे हो सब कुछ समझ के, तो आपके लिए कुछ भी नहीं है ये सेक्शंस, ठीक है। आ जाओ, the very first section of chapter number 15 is section 200, 200। और ये जो सेक्शन 200 है ये बात करता है हमारे कंप्लेनेंट की। किसकी? कंप्लेनेंट की। और कंप्लेनेंट के एग्जामिनेशन की बात कर रहा है। कंप्लेनेंट का क्या होगा? एग्जामिनेशन। अब ये एग्जामिनेशन आपकी तरह नहीं है कि उसका प्रीलिम्स होगा, उसका मेंस होगा, उसका इंटरव्यू होगा, नहीं नहीं, ये दूसरा एग्जामिनेशन, ये जुडिशियल सेंस में एग्जामिनेशन है। पर सबसे पहले कॉन्टेक्स्ट बनाओ, दिमाग के अंदर स्ट्रक्चर क्रिएट करो। आप देख रहे हो कि टाइटल के अंदर ही कंप्लेंट लिखा हुआ है, कंप्लेनेंट लिखा हुआ है, मतलब कंप्लेंट की तरफ इशारा है। तो स्थिति कौन सी वाली बात हो रही है? तुरंत अपने दिमाग को इतना ट्रेन कर लो कि बिना बोले ये सारी चीजें अपने आप दिमाग में होने लगे। किसकी बात हो रही है? सेक्शन 190 सबसेक्शन 1 और एक ही। तो जो सबसे पहला तरीका था कॉग्निजेंस लेने का बाय the मजिस्ट्रेट, उसके सिनेरियो में बात हो रही है। इस कॉन्टेक्स्ट को दिमाग में रखना बड़ा जरूरी है, वरना कहीं कंफ्यूज मत हो जाना। ये सारी बातें जो हम पढ़ रहे हैं वो पुलिस रिपोर्ट वगैरह में लागू नहीं होंगी। They are exclusive for the cases of the complaint. जब कंप्लेंट के आधार पर कॉग्निजेंस ली गई है, तो जब भी कोई मजिस्ट्रेट किसी कंप्लेंट के आधार पर कॉग्निजेंस लेता है, तब ये सारे सेक्शन जो हम पढ़ने वाले हैं वो पिक्चर में आते हैं। You need to be very clear about this. Now come to the section. कोई भी मजिस्ट्रेट जो कॉग्निजेंस ले रहा है किसी भी अपराध के बारे में, किसी भी कंप्लेंट के बेसिस पे, वही बात जो मैंने आपको बताई कि कोई भी मजिस्ट्रेट कॉग्निजेंस ले रहा है किसी भी अपराध के बारे में कंप्लेंट के बेसिस पे, ध्यान से देखना बच्चे, उसकी ये ज़िम्मेदारी है, बहुत अच्छे से इसको अंडरलाइन हाईलाइट जो करना है कर लो, वो बाध्य है। कौन बाध्य है? मजिस्ट्रेट साहब। वो बाध्य है कि वो एग्जामिन करेंगे उस कंप्लेनेंट को जिसने वो कंप्लेंट फ़ाइल की है और विटनेसेस को, अगर वो कोई गवाह भी लाया है तो उन गवाहों को किस पे एग्जामिनेशन करेंगे? उनके, उनको ओथ पर, उनको कसम दिलवाएँगे, उनको प्रतिज्ञा दिलवाएँगे और उनको एग्जामिन किया जाएगा ओथ पर। और उनका ये जो एग्जामिनेशन होगा, मतलब वो जो भी बातें बोलेंगे वो कंप्लेनेंट और वो विटनेस अपने एग्जामिनेशन के अंदर, ये ज़रूरी है कि हर वो बात को लिखित रूप में उतारा जाए, एक एक बात को बच्चे लिखते चलना। तो ये जो एग्जामिनेशन होगा, it is necessary that each and every point of that examination has to be reduced into writing. हर बात लिखित रूप में होनी चाहिए। और इतना ही नहीं, ये भी ज़रूरी है कि एक बार जब उस एग्जामिनेशन को लिखित रूप में उतार लिया पूरा, फिर ये भी ज़रूरी है कि उस पर हस्ताक्षर किए जाएँ। और हस्ताक्षर कौन करेगा? वो कंप्लेनेंट करेगा जिसने कंप्लेन फ़ाइल की थी, गवाह करेंगे जिन गवाहों का एग्जामिनेशन हुआ है, और आखिरी में जो मजिस्ट्रेट साहब हैं, जिन मजिस्ट्रेट साहब ने उस कंप्लेन के आधार पर कॉग्निजेंस ली है, वो भी हस्ताक्षर करेंगे। क्या क्या पढ़ा? कि कोई भी मजिस्ट्रेट जब किसी भी अपराध की कॉग्निजेंस लेता है किसी भी कंप्लेंट के आधार पर, तो उसकी ये ज़िम्मेदारी होती है कि वो कंप्लेंट और उसके विटनेसेस को ओथ पे एग्जामिन करे और उस एग्जामिनेशन का हर एक पॉइंट राइटिंग में उतारा जाए और उस पे हस्ताक्षर हो कंप्लेनेंट के, विटनेस के और मजिस्ट्रेट साहब के। मुझे नहीं लगता कि इसमें कोई दिक्कत परेशानी आपको होनी चाहिए। फिर देखो ये प्रोवाइजो, प्रोवाइजो थोड़ा समझदारी से देखना।
प्रोवाइजो बोलता है कि अगर वो जो कंप्लेंट है जिसके आधार पर कॉग्निजेंस ली गई है, अगर वो कंप्लेंट राइटिंग के फॉर्म में थी, अब यहाँ पर एक बात आती है, देखो बच्चे सेक्शन 190 के अंदर कहीं पे भी वो जो कंप्लेंट है उसकी फॉर्म के बारे में जिक्र नहीं किया गया, जिसका मतलब यह है कि कोई भी कंप्लेंट जो मजिस्ट्रेट के सामने फाइल की जा रही है वो राइटिंग में भी हो सकती है, वो ओरल भी हो सकती है। ऐसा भी हो सकता है कि वो चिट्ठी के रूप में हो, पत्र के रूप में हो, और ऐसा भी हो सकता है कि कोई व्यक्ति डायरेक्टली मजिस्ट्रेट साहब को अप्रोच करके कंप्लेन करे मौखिक रूप से। तो अगर परिस्थिति ऐसी है कि कोई भी कंप्लेन राइटिंग के अंदर है, तो ऐसी सिचुएशन में जो हमारे मजिस्ट्रेट साहब हैं उनके लिए जरूरी नहीं होगा कंप्लेनेंट को और उसके विटनेसेस को एग्जामिन करना। अगर, अगर वो जो कंप्लेंट है किसी पब्लिक सर्वेंट के द्वारा, जो पब्लिक सर्वेंट उस कंप्लेन को फाइल करते वक्त अपनी ऑफिशियल ड्यूटीज को निभा रहा था, किसी ऐसे पब्लिक सर्वेंट के द्वारा फाइल की गई है, या फिर वो कंप्लेन किसी कोर्ट के द्वारा। अब दिमाग में चलाते रहो, हमने रेस्ट्रिक्शंस वगैरह पढ़ी थी, याद होगा सेक्शन 195, 196, 197 में कुछ पढ़ा था ये सब, पब्लिक सर्वेंट, कोर्ट। तो अगर कोई कंप्लेन राइटिंग में किसी पब्लिक सर्वेंट ने फाइल की है, अब पब्लिक सर्वेंट कब फाइल करता है याद करो, जब किसी पब्लिक सर्वेंट के किसी ऑर्डर की अवहेलना की जाती है। कोर्ट कब फाइल करता है, हमने पढ़ा था ऑफेंसेस अगेंस्ट पब्लिक जस्टिस, कि कोर्ट के सामने कोर्ट की प्रक्रिया के साथ छेड़खानी की जाती है, कोई झूठा डॉक्यूमेंट, कोई झूठा एविडेंस पेश करके, तो कोर्ट उसके बारे में कंप्लेन करता था। तो अगर जो कंप्लेंट है वो राइटिंग में है और वो किसी पब्लिक सर्वेंट के द्वारा है, पर वो पब्लिक सर्वेंट के द्वारा है तो ऐसा जरूरी है कि उसकी पर्सनल कैपेसिटी में ना की हो उसने कंप्लेन। अगर कोई पब्लिक सर्वेंट है जिसकी पर्सनल कैपेसिटी में उसने कोई कंप्लेन फाइल की, उसको उसका पड़ोसी परेशान करता है फॉर एग्जाम्पल, तो वहाँ पर यह स्थिति लागू नहीं होगी। यहाँ पे तो पब्लिक सर्वेंट का एग्जामिनेशन होगा। पर अगर कोई पब्लिक सर्वेंट अपनी ऑफिशियल ड्यूटीज के अनुसार कोई कंप्लेन फाइल कर रहा है, मतलब वैसी परिस्थितियाँ जहाँ पर कंप्लेन फाइल करने की वजह उसकी नौकरी से जुड़ी हुई है, या फिर कोई कोर्ट फाइल कर रहा है, तो वहाँ पर एग्जामिनेशन की ज़रूरत नहीं है। या फिर <clears throat> वो जो मजिस्ट्रेट है, जिस मजिस्ट्रेट ने कॉग्निजेंस लिया है किसी केस का कंप्लेन के आधार पर सेक्शन 190 के अंदर, अगर वो कंप्लेन राइटिंग के अंदर है और वो जो मजिस्ट्रेट है उस केस को ट्रांसफ़र कर रहा है, उस केस को भेज रहा है किसी दूसरे मजिस्ट्रेट के पास हमारे सेक्शन 192 के अंदर। ये बड़ा मज़ेदार है, मुझे नहीं पता आपको याद है या नहीं है, अभी मैं आपको याद दिला दूँगा। तो अगर किसी मजिस्ट्रेट के पास कोई कंप्लेन आई थी जो राइटिंग में थी और उसने उसका कॉग्निजेंस ले लिया, पर उस केस को वो खुद नहीं चला रहा है, उस केस का ट्रायल वो खुद नहीं चलाने वाला है, बल्कि उसको ट्रायल के लिए किसी दूसरे मजिस्ट्रेट के पास भेज रहा है, तो ऐसी परिस्थिति में बिल्कुल भी ज़रूरी नहीं है कि वो उसको कंप्लेनेंट को और उसके विटनेसेस को एग्जामिन करे। पर अगर जो मजिस्ट्रेट है, जो किसी केस को दूसरे मजिस्ट्रेट के पास भेज रहा है सेक्शन 192 के अंदर, वही बात जो अभी हमने पढ़ी, अगर उसने उस कंप्लेनेंट का और उस विटनेसेस का एग्जामिनेशन कर लिया है, मतलब जो मजिस्ट्रेट भेज रहा है केस को, वो कंप्लेनेंट और विटनेसेस का एग्जामिनेशन करने के बाद भेज रहा है, तो ऐसी परिस्थिति में वो जो दूसरा मजिस्ट्रेट है जिसके पास वो केस भेजा जा रहा है, उसके लिए ये ज़रूरी नहीं होगा कि वो फिर से उस कंप्लेनेंट को और इस विटनेस को दोबारा से एग्जामिन करे। ठीक है, अब देखो बारी बारी से टुकड़ों में बांटते हैं। ये है पहला टुकड़ा। पहली रिक्वायरमेंट तो है कि कंप्लेनेंट कंप्लेंट जो है राइटिंग में होनी चाहिए। अगर वो जो राइटिंग वाली कंप्लेनेंट है, किस कंप्लेंट है, किसी पब्लिक सर्वेंट के द्वारा है या कोर्ट के द्वारा है, तो तो एग्जामिन करने की ज़रूरत नहीं है, इतना भरोसा हम करते हैं। तो यहाँ पर जो बड़े जो वजह है एग्जामिनेशन ना करने की, वो है वो भरोसा उनकी पद की वजह से आ रहा है, पब्लिक सर्वेंट है, कोर्ट है। पर ये जो दूसरा भाग है, ये जो दूसरी कंपोनेंट है जहाँ पर एग्जामिनेशन करने की ज़िम्मेदारी नहीं है, उसमें परिस्थिति ऐसी हो रही है कि कोई मजिस्ट्रेट किसी केस की कॉग्निजेंस लेके उसको ट्रायल के लिए दूसरे मजिस्ट्रेट के पास भेज रहा है।
अब बच्चे यहाँ पर आपको दिमाग लगाना पड़ेगा। एक बात मैंने आपको बताई है, आप सभी लोग इतना तो समझते हो ना कि कॉग्निजेंस और ट्रायल एक दूसरे से अलग है। कॉग्निजेंस का मतलब क्या होता है? एप्लीकेशन ऑफ माइंड। मात्र इतनी सी बात कि किसी व्यक्ति ने किसी कंप्लेंट को सुना है और उसे लगता है कि उसमें दम हो सकती है। यहाँ पे किसी भी तरीके की कोई भी कानू-, कानूनी कार्रवाई शुरू नहीं हुई है। It is a simple fact of application of mind. Trial तो बहुत आगे की प्रक्रिया है, अभी तक तो हम ही नहीं पहुँचे ट्रायल पर। तो बच्चे ऐसा बिल्कुल भी जरूरी नहीं है कि कोई कोर्ट जो कॉग्निजेंस ले रहा है वही उसका ट्रायल चलाए, ऐसा बिल्कुल भी जरूरी नहीं है। कुछ ऐसी भी परिस्थितियाँ हो सकती हैं कि किसी भी केस को ट्रायल के लिए किसी दूसरे कोर्ट के पास भेजा जाए, और वो परिस्थितियाँ हमने पहले से पढ़ चुके हैं, और वो परिस्थितियाँ हमने पढ़ी थी सेक्शन 192 के अंदर। अगर नहीं याद है तो फटाफट से देख लो, किसी भी तरीके का डाउट नहीं रहना चाहिए दिमाग में। देखो भाई फटाफट से 192 को। 192 का टाइटल है making over of cases to magistrates, जिसमें बोला जा रहा है कि कोई भी चीफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट कॉग्निजेंस लेने के बाद किसी भी अपराध का उस केस को ट्रायल के लिए भेज सकता है किसी भी दूसरे मजिस्ट्रेट के पास जो उससे सबऑर्डिनेट है। तो अगर कोई भी केस है जिसका सीजेएम साहब ने कॉग्निजेंस लिया, अब सीजेएम साहब तो उनके पास पहले से इतना बर्डन है और वो चाहते हैं कि उस केस को दूसरे मजिस्ट्रेट के पास भेज दिया जाए, किसी दूसरे मजिस्ट्रेट ऑफ फर्स्ट क्लास के पास भेज दिया जाए, तो वो उसके पास भेज सकते हैं, कोई परेशानी नहीं है। तो एक एग्जाम्पल ये हो गया कि कॉग्निजेंस तो सीजेएम साहब ने ली, पर ट्रायल कोई दूसरा मजिस्ट्रेट चलाएगा। दूसरा, any magistrate of first class empowered in this behalf by the chief judicial magistrate may after taking cognizance of an offense make over these cases. यही जो पावर सीजेएम साहब के पास है कि वो किसी केस की कॉग्निजेंस लेके उसको दूसरे मजिस्ट्रेट के पास भेज रहे थे, यही पावर वो किसी दूसरे मजिस्ट्रेट को भी दे सकते हैं कि वो जो दूसरा मजिस्ट्रेट है उनके बिहाफ पे किसी केस की कॉग्निजेंस ले और उसको किसी दूसरे मजिस्ट्रेट के पास भेज दे जो भी कॉम्पिटेंट हो। तो मोटे तौर पर सेक्शन 192 के अंदर एक ऐसी परिस्थिति है जहाँ पर उस केस को कॉग्निजेंस लेने वाला एक मजिस्ट्रेट है और उसको ट्रायल चलाने वाला दूसरा मजिस्ट्रेट है। तो अगर ऐसी परिस्थिति है तो ऐसी परिस्थिति में वो जो मजिस्ट्रेट है जिस मजिस्ट्रेट ने कॉग्निजेंस लिया है उस केस का, अगर वो कंप्लेनेंट, अगर वो जो कंप्लेंट है जिसके आधार पर कॉग्निजेंस लिया है, अगर वो कंप्लेंट राइटिंग में है तो ऐसा बिल्कुल भी जरूरी नहीं है कि वो जो मजिस्ट्रेट है जिसने कॉग्निजेंस लिया है वो एग्जामिन करे उस कंप्लेनेंट को या विटनेसेस को। अब आप सभी सोच रहे होगे सर ऐसा क्यों है, बाकी सब केसेस में अगर मजिस्ट्रेट साहब कॉग्निजेंस ले रहे हैं तो वो एग्जामिन कर रहे हैं, यहाँ पे क्यों नहीं कर रहे? यहाँ पे क्या बदल गया? अगर कोई और मजिस्ट्रेट भी ट्रायल चलाएगा तो क्या बदल गया? करने दो एग्जामिन, क्यों नहीं करने दे रहे एग्जामिन? क्योंकि यहाँ पर हमारी इंटेंशन ये है कि जो कोर्ट ट्रायल चलाए वही खुद एग्जामिन करे, क्योंकि कल को उसी को केस चलाना है तो उसी को मौका मिलना चाहिए उन लोगों की वेरेसिटी टेस्ट करने का, फिर वो चाहे कंप्लेनेंट हो चाहे उसके विटनेसेस हो। इसलिए हम बोल रहे हैं कि जो मजिस्ट्रेट कॉग्निजेंस ले रहा है उसके लिए एग्जामिन करना जरूरी नहीं है। पर मानो ऐसी परिस्थिति आ गई कि ट्रांसफर करने से पहले केस को जो मजिस्ट्रेट है उसने जिस जो जिसने कॉग्निजेंस ली है उस केस की, उसने पहले ही एग्जामिन कर लिया, तो ऐसी स्थिति में जब वो केस को ट्रायल के लिए भेजा जाएगा दूसरी मजिस्ट्रेट के पास, ऐसी सिचुएशन में जरूरी नहीं है उस दूसरे मजिस्ट्रेट के लिए कि फिर वो दोबारा से री एग्जामिन करे। अगर उस कॉग्निजेंस वाले मजिस्ट्रेट ने एग्जामिन कर लिया है तो उसने राइटिंग में तो लिखी होगी हर चीज, जिसमें जैसे हमने पढ़ा कि साइन करवाए होंगे उस कंप्लेनेंट के, उसके विटनेस के, उसने खुद करे होंगे, तो उन्हीं के आधार पर वो जज कर सकता है। तो कहने का मतलब है कोशिश ये रहेगी कि कॉग्निजेंस वाला ना करे, जो ट्रायल चलाने वाला है वही करे, पर अगर कॉग्निजेंस वाले ने कर लिया है तो ट्रायल वाले के लिए दोबारा से करना जरूरी नहीं है। ठीक है, so this is the agenda जो हमारे सेक्शन 200 का है कि अगर कंप्लेंट के आधार पर कॉग्निजेंस ली जा रही है तो जरूरी होता है उस कंप्लेनेंट का और उसके विटनेसेस का एग्जामिनेशन हो। ठीक है, मोटे तौर पर यही बात है। पर एक बेसिक सा क्वेश्चन जिसको एड्रेस नहीं किया इस सेक्शन ने, वो ये है कि हम ऐसा कर क्यों रहे हैं, why are we doing this, ऐसा क्यों कर रहे हैं? किसी भी कंप्लेनेंट को या उसके विटनेसेस को why are we examining them? Complaint file कर दी, कंप्लेंट के आधार पर कॉग्निजेंस ले ली, अब सीधे हम लोग चार्ज फ्रेम क्यों नहीं कर रहे, ट्रायल की तरफ क्यों नहीं बढ़ रहे, वारंट जारी क्यों नहीं कर रहे अक्यूज के खिलाफ, सम्मन जारी क्यों नहीं कर रहे अक्यूज के खिलाफ, क्यों कंप्लेनेंट का ही एग्जामिन कर रहे हैं, विटनेसेस उसी के खुद के विटनेसेस का एग्जामिन कर रहे हैं, ऐसा क्यों, इतना शक क्यों कर रहे हैं? अब यहीं पर बच्चे हमको समझना पड़ेगा हमारे जुडिशियल सिस्टम का स्ट्रक्चर। देखो बच्चे, हम सभी लोगों के पास अधिकार है आर्टिकल 21 के अंदर हमारे पास अधिकार है कि हमारे पास पर्सनल लिबर्टी है, हमारे पास फ्रीडम है, राइट टू लाइफ है। हमारा भारतीय संविधान हमको प्रोटेक्ट करता है, हमारे अधिकारों को संजो के रखता है। तो अगर हम ऐसा कर देंगे कि कोई भी व्यक्ति केवल कंप्लेन फाइल करके हमारे खिलाफ किसी भी आधार पर हमारी इस आजादी को हमसे छीन सकेगा, तो तो वो बहुत गलत स्थिति हो जाएगी। आप खुद सोचो, खुद दिमाग लगाओ, कोई भी व्यक्ति किसी भी की व्यक्ति के खिलाफ झूठी झूठी कंप्लेन फाइल कर दे, कल को चाहे कुछ भी हो ट्रायल के अंदर, पर उस समय पे तो अगर उस व्यक्ति के खिलाफ वारंट जारी कर दिया गया या उसको सम्मन करके भी बुलाया गया, तो उसको तो हमने बेकार में परेशान किया ना। तो इट इज ऑलवेज नेसेसरी कि अगर हम किसी व्यक्ति के खिलाफ कोई भी एक्शन लेने जा रहे हैं, हम श्योर होने चाहिए कि एक्शन लेना बनता है। तो हम कैसे डिसाइड करें कागज के टुकड़े पर या किसी की कही हुई बातों पर कैसे भरोसा कर लें? कोई भी व्यक्ति कोई भी मनगढ़ंत कहानी बना सकता है, हजार तरीके की बातें कह सकता है। तो ये जरूरी है ना कि हमारा उसके ऊपर कॉन्फिडेंस हो। यही कॉन्फिडेंस जनरेट करने की प्रक्रिया है बच्चे सेक्शन 200, कि जब हम कंप्लेनेंट को बुलाएँगे, उसको ओथ दिलवाएँगे और उससे डायरेक्टली प्रत्यक्ष रूप से सवाल जवाब करेंगे और उसके विटनेसेस से पूछेंगे कि भाई क्या ऐसा हुआ, सही कह रहा है ये, तब हमारे अंदर हो सकता है, जरूरी नहीं है अब भी, पर हो सकता है कि हमारे अंदर भरोसा जागे। और तब अगर हमको लगेगा सही, जैसा हम आने वाले सेक्शंस में पढ़ेंगे, तो हम एक्शन लेंगे, और अगर नहीं सही लगेगा तो नहीं लेंगे। और इस पूरी प्रक्रिया को ट्रांसपेरेंट रखने के लिए कि यहाँ पर कोई भी मजिस्ट्रेट भी अपनी मनमानी ना चला पाए, ये जरूरी बनाया गया है कि ऐसा कोई भी examination it has to be in writing, जिसपे हस्ताक्षर हमको चाहिए। बच्चे ऐसा बहुत कम होता है। आप सीआरपीसी को, पूरे सीआरपीसी को जज करो, आप हमेशा पाओगे कि सीआरपीसी ने पुलिस पे हमेशा शक किया है और मजिस्ट्रेट पे हमेशा भरोसा किया है। पर ये एक ऐसा सेक्शन है जहाँ पर मजिस्ट्रेट को भी एक शक की निगाह से देखा जा रहा है। And that is the reason कि हर जगह शेल शेल शेल, मे की बात नहीं है। इट इज नॉट दी मनमानी और the discretion. You have to do this, you have to convert that into writing, जिसपे साइन लेने पड़ेंगे कंप्लेनेंट के, विटनेसेस के और खुद के भी, कि कल को आप बैकआउट ना कर पाओ फ्रॉम द एंटायर थिंग।
तो बच्चे इस जुडिशियल प्रोसेस में ये जो सफर है हमारा from taking cognizance of a case up till the trial जो हम पढ़ेंगे आगे, उसके बीच का ये बहुत इंपॉर्टेंट स्टेज है। कौन सा? एग्जामिनेशन ऑफ द कंप्लेनेंट का। क्योंकि ये जो एग्जामिनेशन ऑफ द कंप्लेनेंट है यही निर्धारित करेगा कि वो जो केस है वो ट्रायल की तरफ जा भी पाएगा या नहीं, या फिर इसी लेवल पे खत्म हो जाएगा। यही बात मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूं अपनी पिछली क्लासों से कि कॉग्निजेंस कुछ भी नहीं है। Cognizance is just a formality, उससे कुछ भी नहीं होगा। It is just the simple application of mind. कानूनी रूप से उसका कोई भी कॉन्सिक्वेंस नहीं है। सही मायनों में कॉन्सिक्वेंस आता है सेक्शन दो से, दो सौ से। जब आपने एग्जामिन कर लिया कंप्लेनेंट को, उस एग्जामिनेशन का अगर जो पॉजिटिव रिजल्ट आया तब कॉन्सिक्वेंसेस फॉलो होंगे। कॉग्निजेंस से कुछ नहीं होता है, ठीक है। So this is something that you need to get your mind into, ठीक है, जिसमें आपको कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, ठीक है। यहां तक सब कुछ ठीक है। अगर बच्चे सेक्शन 200 समझ में आ गया है, अगर एजेंडा समझ में आ रही है बातें मैं जो बोल रहा हूं, एक बार यस टाइप कर दो जिससे मुझे भी पता चलता रहे। नहीं, मेरा भी पता रहना बड़ा जरूरी है कि बच्चों को, मेरे को तो समझ में आ रही है, मैं तो सालों से पढ़ रहा हूं, बट मेरे बच्चों को आ रही है कि नहीं, दैट इज इंपॉर्टेंट। चलो नाउ कम टू सेक्शन 201। ये आखिरी सेक्शन है, फिर मैं आपका ब्रेक कर दूंगा। आई एम अंडरस्टैंडिंग की हैवी है, फिर 9 बजे से दोबारा शुरू करेंगे, no problem. But come to section 201। ये जो सेक्शन 201 है ये बात करता है प्रोसीजर की, जहां पर कोई मजिस्ट्रेट, ध्यान से देखना, जो कॉम्पिटेंट नहीं है। किस बात का कॉम्पिटेंट, इस बात में फर्क करते रहना बच्चे, किस बात का कॉम्पिटेंट नहीं है मजिस्ट्रेट, कॉग्निजेंस लेने का। मतलब सेक्शन 201 के अंदर ऐसी परिस्थिति है जहां पर कोई मजिस्ट्रेट है जो किसी केस का कॉग्निजेंस लेने के लिए कॉम्पिटेंट नहीं है। तो क्या बोला जा रहा है कि अगर कोई कंप्लेन फाइल की जाती है किसी ऐसे मजिस्ट्रेट के पास जो मजिस्ट्रेट कॉम्पिटेंट नहीं है उस अपराध का कॉग्निजेंस लेने के लिए, अभी इसको समझेंगे। तो जब भी ऐसी सिचुएशन हो जाएगी कि किसी भी ऐसी मजिस्ट्रेट के पास कोई कंप्लेंट पहुंच जाएगी जिसके पास पावर ही नहीं होगी उस अपराध का कॉग्निजेंस लेने की, तो ऐसी स्थिति में उसकी ये जिम्मेदारी, शैल देखो बच्चे, उसकी ये जिम्मेदारी है कि अगर वो जो कंप्लेंट है जो उसके पास आई है, जिसके बारे में उसके पास कॉम्पिटेंसी नहीं है, अगर वो राइटिंग के अंदर है तो उस कंप्लेंट को वो वापस कर देगा। और साथ ही साथ वो जो कंप्लेनेंट है उसको गाइड भी करेगा कि उसे उस कंप्लेंट को कहाँ पे प्रेजेंट करना चाहिए। मतलब कहाँ पे, कौन से कोर्ट के पास जाना चाहिए जिसके पास कॉग्निजेंस होगा, जिसके पास पावर होगी इस कंप्लेंट की कॉग्निजेंस लेने के लिए। और इस बात को कि वो ऐसा कर रहा है, इस बात को वो उस कंप्लेंट पे लिखेगा, एंडोर्स करेगा कि ये कंप्लेंट मेरे पास आई थी, मैं इनकॉम्पिटेंट हूँ इस कंप्लेंट को एड्रेस करने के लिए, एंड फॉर दैट रीजन मैं इस कंप्लेनेंट को गाइड कर रहा हूँ कि इसको कंप्लेंट कहाँ फाइल की जानी चाहिए। ये बातें लिखनी होंगी हमारे मजिस्ट्रेट साहब को उस कंप्लेंट के ऊपर। पर अगर वो जो कंप्लेंट है वो राइटिंग में ही नहीं है, मौखिक है, अब उसमें क्या ही बेचारा एंडोर्समेंट दे, तो ऐसे में तो वो सिंपली कंप्लेनेंट को बोल देगा कि भाई तुम उस फलाने कोर्ट के पास चले जाओ <coughs> जिसके भी पास कॉग्निजेंस होगा। तो कहने का मतलब है सेक्शन 201 की जो ज़िम्मेदारी है वो प्रोसीजरल रूप से तो इतनी महत्वपूर्ण नहीं है, पर कभी भी अगर देखो बच्चे, हमारा देश है, हमारे देश के अंदर एक बहुत बड़ी जनता इलिटरेट है और बहुत ही ज़्यादा बड़ी जनता लीगली इलिटरेट है। फ़र्क समझते हो ना इलिटरेट और लीगली इलिटरेट होने में, कानूनी रूप से इलिटरेट है। Over 90% percent of our population. आप किसी आम व्यक्ति को पूछो कि कोई कंप्लेंट कहाँ फ़ाइल होगी, आम व्यक्ति छोड़ो, आप लॉ स्टूडेंट से पूछो, नहीं बता पाएगा, नहीं है ज्ञान, क्या करें। ऐसा और देशों में नहीं होता। People do have basic knowledge of law. बड़े देशों में, एडवांस कंट्रीज़ में दे नो उनके अधिकार, उनको कहाँ जाना है, कैसे जाना है, वो इतना बेसिक उनको पढ़ाते हैं, भले ही वो लॉ नहीं कर रहे हैं, बट हमारे यहाँ तो लॉ करने वालों को इतना ज्ञान नहीं है। दैट इज़ द प्रॉब्लम. तो वही वजह है कि हमने ये सेक्शन 201 डाला है कि कभी भी किसी मजिस्ट्रेट के पास ऐसी कोई कंप्लेन आ जाए तो ऐसा नहीं है कि वो बैठा रहेगा उसके ऊपर या उसको फाड़ के फेंक देगा। उसकी ज़िम्मेदारी है भाई कि वो उस बंदे को गाइड करेगा। अगर वो राइटिंग में है तो उसको बताएगा कहाँ जाना है और उस पर अपना एंडोर्समेंट देगा, और अगर वो मौखिक रूप पे है तो उसे मौखिक रूप से गाइड कर देगा। पर हमारे लिए ज़्यादा महत्वपूर्ण बात है ये है कि ऐसी स्थिति कब आएगी कि कोई मजिस्ट्रेट इनकॉम्पिटेंट होगा।
तो ये दो कॉन्टेक्स्ट में आ सकती है बच्चे, ये सिचुएशन दो कॉन्टेक्स्ट में आ सकती है, ये परेशानी कि कोई भी मजिस्ट्रेट है वो किसी कंप्लेंट के बारे में इनकॉम्पिटेंट है। <coughs> पहली वजह हो सकती है ज्यूरिसडिक्शन। ये सारी बातें लिख लेना बच्चे, ठीक है, ज्यूरिसडिक्शन। और यहाँ पे ये मेरा ज्यूरिसडिक्शन से मतलब है टेरिटोरियल ज्यूरिसडिक्शन, कि मतलब कोई कंप्लेंट है वो किसी अपराध के बारे में है, पर जिस अपराध के बारे में वो कंप्लेन है जो मजिस्ट्रेट के सामने पेश की जा रही है, वो अपराध उसकी जुडिक्शन के अंदर नहीं हुआ है, किसी दूसरे मजिस्ट्रेट की जुडिक्शन में हुआ है। तो पहली परेशानी ये वाली हो सकती है कि कोई मजिस्ट्रेट है जिसके पास कंप्लेन आई है, तो औहदे से तो वो सक्षम है, पर वो टेरिटरी के आधार पर सक्षम नहीं है, तो बता देगा कि भाई आप फलाने जिला के मजिस्ट्रेट के पास जाओ। पर दूसरी वजह, जो दूसरा रीजन हो सकता है इनकॉम्पिटेंसी का, वो औहदे की वजह से भी हो सकता है, पोजीशन की भी वजह से हो सकता है। जैसे आप सभी को पता है कि जहाँ तक कॉग्निजेंस लेने की बात है, हमारे सेक्शन 190 के अंदर judicial magistrate of first class को ये मोटे तौर पर ज़िम्मेदारी दी गई है। हाँ, ये बात भी सही है कि सीजेएम साहब भी कॉग्निजेंस ले सकते हैं, पर मोटे तौर पर जो डायरेक्ट रेफरेंस है that is to the judicial magistrate of first class, और अगर सीजेएम साहब की परमिशन हो तो judicial magistrate of second class भी दे सकते हैं। तो एक सिचुएशन तो बन सकती है judicial magistrate of second class की, कि कोई कंप्लेंट फ़ाइल कर दी किसी व्यक्ति ने judicial magistrate of first class के सामने नहीं, बल्कि judicial magistrate of second class के सामने, और वो ऐसा judicial magistrate of second class है जिसके पास सीजेएम साहब की परमिशन नहीं है, तो वो इनकॉम्पिटेंट है बेचारा, तो वो ये सारे काम करेगा। पर कभी-कभी ऐसा भी हो सकता है कि judicial magistrate of first class भी इनकॉम्पिटेंट हो जाए। ऐसी है एक परिस्थिति, मुझे नहीं पता आप सोच पा रहे हो या नहीं, पर हमने अभी पढ़ी है। अगर वो परिस्थिति हमारे सेक्शन 199 के सबसेक्शन 2 की हो, वो जो रेस्ट्रिक्शन हमने पढ़ी थी डिफेमेशन वाली, जो प्रेसिडेंट गवर्नर उन सबका हो रहा था, तो वहाँ मैंने आपको बताया था कि अगर डिफेमेशन उन लोगों का हो रहा है, उन कैटेगरी ऑफ लोगों का हो रहा है, तो उनके बारे में जो कॉग्निजेंस है वो केवल और केवल कोर्ट ऑफ सेशन ले सकता है। तो अगर कोई complain I judicial magistrate of first class के सामने, और वो कंप्लेन है तो डिफेमेशन के बारे में, पर वो आम डिफेमेशन नहीं है, वो डिफेमेशन किसी प्रेसिडेंट का, वाइस प्रेसिडेंट का, गवर्नर का है, तो वहाँ पे वो judicial magistrate of first class है, वो बेचारा इनकॉम्पिटेंट है। तो ऐसी स्थिति में उसे ये गाइड करना पड़ेगा कि भाई आपको कोर्ट ऑफ सेशन में जाना पड़ेगा। पर कंफ्यूज मत होना, अगर कोई आम डिफेमेशन है, आप जैसे लोगों का, मेरे जैसे लोगों का डिफेमेशन है, तो तो judicial magistrate of first class competent है, वो देख सकता है। पर अगर वो वाली परिस्थिति है जो सेक्शन 199 के 2 के अंदर पड़ी है, तो वहाँ पे वो इनकॉम्पिटेंट हो जाएगा। पर जो भी वजह हो, जो भी परिस्थिति हो, जिस भी वजह से इनकॉम्पिटेंसी आ रही हो, in all the circumstances it is the responsibility, it is the responsibility of that particular person जिसके पास वो कंप्लेन आई है कि वो राइट मैनर में गाइड करे। ठीक है, चलो अब मुझे फटाफट से बताओ, are you all clear? Are you all clear about section 201? कोई कंफ्यूजन नहीं है? यस टाइप करेंगे फटाफट से। चलो ठीक है।